हेलो बच्चों, वेलकम बैक। हमारा जो चैप्टर चल रहा था बच्चों, वो थर्ड चैप्टर चल रहा था, ठीक है। जो हमारी बुक थी पनोरमा, उसमें थर्ड चैप्टर और लेसन का नाम भी था THIRD THOUGHTS। हमने बच्चों इसके फर्स्ट पार्ट में जो है पढ़ लिया था आधा इसका, कि इसमें एक करेक्टर होता है जो कहता है कि मेरे दोस्त ने मुझे कहानी सुनाई थी और कोई पेंटिंग थी, टर्नर की पेंटिंग, जो दस शिलिंग में वो ख़रीद लेता है और ख़रीद के जो बेचता है जिसको पचास पाउंड में वो बेच देता है। तो वो कहता है कि मैं ये बात नहीं बताना चाहता कि मैंने वो पेंटिंग किसको बेची, कैसे बेची, कैसे मैंने ग्राहक को ढूंढा। मैं ये बताना चाहता हूँ कि मैंने उसकी सौद उसके साथ सौदेबाजी को ना बता करके जो खुद के साथ उसने सौदेबाजी की, जो लेखक है उसने, वो उसके बारे में बताना चाह रहा है। तो जब उसको प्रॉफिट मिला था पचास पाउंड का, तो वो वो कह रहा है कि मुझे मुझे जो प्रॉफिट मिला है तो मैंने जिससे सबसे पहले पेंटिंग खरीदी ना, उसको भी मुझे प्रॉफिट देना चाहिए। ऐसे वो बातें करके उसको चिट्ठी लिखता है, चिट्ठी लिख करके फिर उसको बता रहा है कि भाई मैंने पेंटिंग तेरे से ली थी, वो बिक गई और इतने बिकी है और मैं तेरे को जो है आधा दे रहा हूँ। ऐसे बात चली थी बच्चों, ठीक है। अब उस चैप्टर को आगे अब हम पढ़ते हैं। देखो यहाँ से आएगा ये चैप्टर, देखिए बच्चों बढ़िया तरीके से हम आपको बताएंगे, आप जो है लाइन टू लाइन समझते जाइए, ठीक है। तो उसके बाद स्टाम्प नहीं था, चिट्ठी उसने लिखी, चिट्ठी लिखने के बाद जो है उसको पोस्ट नहीं किया और सोने के लिए चला गया। अब बता रहा है at about three thirty A M, लगभग सुबह के तीन बजे, हम्म, ठीक है ना। आई वॉक वाइडली अप, सुबह तीन बजे जो था वॉक वाइडली अप यानी उसकी नींद खुल गई, यानी कि वो जाग उठा, आंखें खुल गई उसकी, नींद से पूरी तरह से जाग गया। अकॉर्डिंग टू कस्टम, वो ये बोलता है कि जैसे उसकी कस्टम थी, आदत थी हमेशा की, क्या आदत थी, बिगेन टू रिव्यू। रिव्यू होता है बच्चा पुनर्विचार करना, एक बार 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 सोचना। तो एक रिव्यू करने लग गया, विचार करने लग गया। कहता है माई लाइफ्स एरर, कि मैं अपने जीवन में होने वाली जो गलतियां थी उनके बारे में विचार करने लग गया। क्या कहता है वो, which are in no danger of ever suffering from loneliness. Loneliness का मतलब अकेलापन। जो कह रहा है कि उसके उस अकेलेपन में उसको कभी भी ऐसा महसूस नहीं होता था कोई गलती का भी। विच आर नो डेंजर, कोई किसी प्रकार का खतरा महसूस नहीं होता था। Of ever suffering from loneliness, अकेलेपन के अंदर किसी प्रकार की उसको पीड़ा महसूस नहीं होती थी। फ्रॉम दीज आई रीच्ड, वो कहता है कि इन बात को लेकर के मैं पहुंचा, मतलब सोच रहा है, बाय वे ऑफ मिटिगेशन। अब क्या कर रहा है बच्चों यहाँ पर, वो कह रहा है कि मैंने जो थोड़ा सा मिटिगेट किया था, मतलब मिटिगेट करने का मतलब, मिटिगेट का मतलब करने का हो गया जो कोई कार्य ऐसा कर रहा है जिसमें क्या कर रहा है वो अपने जो किए हुए गलत कार्यों को कम करने की कोशिश कर रहा है, मिटिगेट कर रहा है। तो वो कह रहा है कि यहाँ पर जो है वे ऑफ मिटिगेशन में अपने किए हुए गलत कार्यों को कम करने की कोशिश करने लगा। माई रिसेंट सक्सेसफुल, मैं हाल ही में तो सफल हुआ हूँ। पीस ऑफ चॉफरिंग, चॉफरिंग होती है सौदेबाजी, कि हाल ही में मैं जो सफल हुआ हूँ उनके बारे में सोच रहा है कि अब मैं जितनी भी छोटी मोटी गलतियाँ हैं उनको मैं दूर कर दूँगा। And put the letter to the dealer under both examination and cross examination. अब क्या करने लग गया, उस लेटर को अपने सामने रख लिया और उसके बार बार क्रॉस एग्जामिनेशन होता है बार बार जांच करना, मतलब एग्जामिनेशन करना, जांच जांच चार फिर परखने लग गया, बार बार उसकी जांच करने लग गया। क्या कहता है, why so my thoughts ran. अब वो कह रहा है कि मेरे विचार मेरे अंदर चलने लग गए ऑटोमेटिकली। क्या सोचता है, वाई क्यों, वाई बी क्यूजोटिक, मैं इतना क्यूजोटिक क्यों बनूं। क्विजोटिक का मतलब होता है मूर्खतापूर्ण तरीके से किए गए कार्य, मतलब इतना उदारवादी क्यों बनूं, ऐसा ऐसे ऐसे आदर्श, इतने आदर्शवादी बन के मैं क्या करूँगा। क्विजोटरी पर्सन होते हैं बच्चों जो दूसरों के प्रति जो है दया दिखाने वाले जैसे, ठीक है ना। जैसे इसमें क्या कहा गया है, this is not world for quixotry, ये उदारवादियों का या आदर्शवादियों का, लोगों के प्रति दया दिखाने वालों का संसार नहीं है। इट वॉज माई आई, वो कह रहा है, देखो ध्यान रखना, पहले तो उसने क्या कहा था, आधा देने की बात की थी। क्यों की थी आपको पता है, मैंने बताया था लास्ट वीडियो के अंदर, क्योंकि उसने कहा कि उसके साथ उसने अच्छा व्यवहार किया था, ठीक है, इस वजह से। अब यहाँ कह रहा है कि मैं उसको आधा क्यों दूँ भाई, मैं उसको आधा, ये तो यहाँ पर गिव हिम हाफ, कि आधा क्यों दूँ। माई आईज, मेरी नज़रों ने ही तो दैट डिटेक्टेड, पहचाना था द पॉसिबिलिटी, उस संभव कार्य को, मतलब जो मेरी नज़रें थी उसने ही तो पकड़ा था कि वास्तव में वो पेंटिंग टर्नर की थी। Of the drawing his not his, उस ड्राइंग की हकीकत को पहचाना था, ना कि उसकी नज़रों ने पहचाना था। ही हैड इंडीड फेल्ड, वह तो वास्तव में असफल था। Did not know his own business, और अपने काम के बारे में बिल्कुल नहीं जानता था। Why put a premium on inaptitude, अब इतना प्रीमियम जो मैं उसको दे रहा हूँ, इतना फ़ायदा दे रहा हूँ, उसके लिए बोल रहा है ये इनएप्टीट्यूड होगा। ये तो एक उसके प्रति कहते हैं ना अकुशलता, एक अकुशलता को जाहिर करेगा उसके प्रति जो। No a present of say ten pounds, नहीं उसको उपहार स्वरूप मुझे दस पाउंड देना चाहिए, पहले आधा दे रहा था। तो यहाँ पर ये सेकंड पोजीशन आ गई बच्चों, यहाँ पर क्यों दे रहा है कि उसकी नज़रों ने पहचाना था, उसके नहीं, इस वजह से। The world most world more than adequately meet the quest, वो कह रहा है कि एडिक्वेटली पर्याप्त रूप से, पर्याप्त रूप से उसको जो है इतना तो मिलना ही चाहिए, ठीक है। तो सेकंड टाइम उसने सोच करके टेन पाउंड पे आ गया, पहले हाफ पे था, हाफ से आ गया कितने पे, टेन पाउंड पे वो आ गया, ठीक है बच्चों। आगे देखते हैं अब।
आपको लाइन टू लाइन में आपको बता रहा हूँ, आप अच्छे से सिर्फ आप दिमाग लगा करके थोड़ा इसको एक बार रीड करना पढ़ने के बाद ऐसे, ठीक है। तो क्या कहता है, sleep still refusing to oblige me. अब वो नींद में तो सो ही रहा था, वो कह रहा है कि मुझे अब इस वजह से मेरे को नींद और नहीं आ पा रही थी, बोले मेरे ऊपर ओब्लाइज ही नहीं थी, मेहरबानी नहीं थी नींद तो। I took a book of short stories, कहता है कि मैंने एक छोटी कहानियों की पुस्तक ली, एंड रीड वन, और उसमें से एक पुस्तक को पढ़ना शुरू कर लिया, कहानी को पढ़ना शुरू कर दिया। देन तभी I close my eyes again, फिर मैंने अपनी आंखें बंद कर ली। And again began to think about the dealer, देखिए फिर वो कह रहा है उसमें उस व्यापारी के बारे में सोचने लग गया, जो मैंने डील की थी उस डीलर के बारे में सोचने लग गया। वाई, क्यों, सो माई THOUGHTS रैन, मेरे विचार चलने लगे, मतलब मैं सोचने लग गया। सेंड हिम टेन पाउंड्स, उसको दस पाउंड क्यों दूँ भाई, सोच रहा है देखो यहाँ पर क्यों दूँ मैं उसको दस पाउंड। तीसरा रीजन आएगा बच्चों यहाँ पर, ठीक है ना। It will only give him a wrong idea, इससे तो उसके मन में गलत विचार आ जाएंगे, ऑफ his customers, अपने ग्राहकों के प्रति, कि अगर मैं उसको दस पाउंड दूंगा तो उसके मन में गलत विचार आना शुरू हो जाएंगे। None another, none other of whom would be so fair, अब जिस तरह से वो है वैसा जरूर थोड़ी है हर कोई ऐसा ही हो कि लोगों के प्रति वो गलत विचार लाएगा ही लाएगा। दस पाउंड में उसको दे दूंगा तो देने के बाद वो सोचेगा कि ऐसा उदारवादी और भी उसको मिलेगा, और भी कोई ऐसा आएगा, तो इतनी उदारता उसके लिए अच्छी नहीं है। सो सपोर्टिंग एज आई, जितना मैं साथ दे रहा हूँ ऐसा और देगा कौन। ही will expect, अब वो क्या करेगा, एक्सपेक्ट करेगा, उम्मीद करेगा। सिमिलर लेटर्स, ऐसे पत्रों की, जैसे पत्र मैं उसको लिख के भेज रहा हूँ तो वो भी क्या करेगा, बार बार उम्मीद करेगा, एवरीडे हर दिन, एंड बी डिसअपॉइंटेड, और निराश हो जाएगा। And then he will become embittered, और उसके मन में कटु विचार आने लग जाएंगे, वो एम्बिटर्ड हो जाएगा, कटुता से भर जाएगा। And go down the well of tears in miserable creature, और क्या करने लग जाएगा, मिसरेबल क्रिएचर की तरह, एक, अ, दुखी इंसान की तरह क्या हो जाएगा, वो इस वैली में, एक घाटी में, जिस दुख से मतलब आंसू, आंसुओं को बहाना शुरू कर देगा। तो दुखी घाटी में डूब जाएगा, अर्थात दुख भरा जीवन वो यापन करने लग जाएगा। इस तरह से उसको ऐसा नहीं मिला तो। He looked a nice old man too, वह बहुत ही अच्छा वृद्ध व्यक्ति था, लगता था। ए पिटी न ए क्राइम, ए पिटी न ए क्राइम, नहीं, उसके प्रति दया दिखाने का मतलब क्या है, वो सोच रहा है ये तो एक अपराध होगा, एक क्राइम होगा, ये अनुचित कार्य उसको नहीं करना है। To injure such a nature, उसके वही व्यवहार के प्रति नो, नहीं। टेन पाउंड इज एब्जर्ड, वो क्या बोल रहा है, दस पाउंड जो है वो तो क्या हो गए, सॉरी टेन ही बोला क्या? हाँ, टेन पाउंड इज एब्जर्ड। जब वो कह रहा है कि दस पाउंड देना तो उसको एब्जर्ड होगा, बिल्कुल ही बकवास सा होगा। फाइव वुड बी प्लेंटी, पर्याप्त होगा कि मैं उसको पाँच पाउंड दे दूँ।
Ten would put him above himself, दस पाउंड लेकर के तो वो क्या करेगा, उनको बार बार जो है अबो अपने आप में हिमसेल्फ खुद को ही पुट हिम उन्हें उछा, अपने आप को आसमान में उछालने लग जाए, मतलब उछाल देगा उनको, खुद को ही जो है अपने आप में सोचेगा, उछलेगा कि मेरे को पाँच दस पाउंड मिल गया और अपने आप को आसमान में उछालने लग जाए, मतलब बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाएगा, जो उसके लिए अच्छा नहीं है। ठीक है बच्चों, समझ में आया? ये था थर्ड। पहले में क्या देखा हमने, पहले में देखा कि उसने क्या बोला, उसका व्यवहार अच्छा था तो बिहेवियर को ले लिया उसने, किसको, बिहेवियर को। दूसरे में उसने क्या देखा, जब उसको आधा दिया फिर आधे के बाद सीधा किस पर आया, दस पाउंड। दस पाउंड पे क्यों आया, वो बोल रहा है कि उस व्यक्ति ने जो है उसकी नज़रें थी उसी ने पहचाना था, इसलिए आधा क्यों दूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आईज आ गई, ठीक है। फिर ती, तीसरे में क्या देख रहा है, तीसरे विचार कर रहा है कि उससे वो निराश हो जाएगा, सोच रहा है ना, निराशा के बारे में सोच रहा है, होपलेस हो जाएगा वो बिल्कुल ही ऐसा, और अपने आप को जो है समा नहीं पाएगा धरती पर, ठीक है ना। अब देखते हैं आगे क्या होता है। पाँच पॉइंट पे आ चुका है बच्चों, ठीक है ना, अभी और कम आएगा। While I was dressing the next morning, जब मैं अगली सुबह तैयार हो रहा था, I thought about the dealer again, फिर से उस व्यापारी के बारे में मैं सोचने लगा। वाई शुड आई, मुझे ऐसा क्यों करना चाहिए। सो माई THOUGHTS रैन, मेरे विचार दौड़ने लगे। Directly I had for the first time, बोले पहले तो पहली बार तो ऐसा हुआ है, डायरेक्टली सीधे ही पहली बार मेरे साथ ऐसा हुआ है क्या, इन माई लाइफ, मेरे जीवन में, brought of a financial crop cop, कि मेरे को जो है इतना फाइनेंशियल कॉप मिला है, यानी कि इतना अच्छा पैसा मेरे पास, इतनी संघर्ष करके लड़ाई लड़के मैं इस आर्थिक रूप से जो है पूरी तरह से सफल हो पाया हूँ, पहली बार तो मेरे को सफलता मिली है, तो मैं उसको आधा हिस्सा क्यों दूँ। स्पॉइल इट, इसे बर्बाद कर दूँ। By giving a large part of the profit away, वो भी बहुत बड़ा हिस्सा लाभ का उसे दे करके। Was not that the flying, अब देखो क्या सोच रहा है यहाँ पर, was not that, was not, was not that flying in the face of goddess of business, कहीं मैं ऐसा तो नहीं रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ कि धन की देवी के मुंह पर ही धन मार रहा हूँ कि ले तेरा पैसा तेरे, तेरे पास, ठीक है ना। हू एवर सी मे बी, जो क्या हो सकती है उसके बारे में, जो कहीं पे भी कैसी भी देवी हो सकती है, अगर मैं उसके मुंह पर ये पैसा मार देता हूँ तो वो क्या हो जाएगी, नाराज़ हो जाएगी। Was it not asking her to disregard, कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं उसको कह रहा हूँ कि मैं उसको अपमान कर रहा हूँ। Me only a day or so after he had last got on term, कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं उस धन की देवी के ऊपर पैसा फेंक करके ये अंतिम क्षण मेरे को, मेरे पास जो है अंतिम क्षण हो, ठीक है ना, मतलब उसका तिरस्कार कर रहा है वो एक तरह से। There is no fury like a woman scorn, ऐसे इस महिला का स्कॉर्न तिरस्कार करके उसको गुस्सा दिलाना अच्छा नहीं होगा कि मैं उस देवी को नाराज कर दूं।
It would probably be the end of me, इससे तो क्या हो जाएगा, मेरे खुद का ही अंत हो जाएगा। अब देखो यहाँ से एक अच्छी लाइन आती है बच्चों, सिटी मैग्नेट्स का क्वेश्चन भी आता है, बड़ा क्वेश्चन भी आ सकता है, सात नंबर का छोटा क्वेश्चन भी आ सकता है। तो देखो यहाँ कह रहा है सिटी मैग्नेट शहर के व्यापारी, मैग्नेट्स बच्चों क्या होते हैं, व्यापारी होते हैं, आर सक्सेसफुल, वो बड़े सफल होते हैं। प्रोबेबली जस्ट, वो क्यों क्या होते हैं कि because they don't these foolish impulsive thing, क्योंकि इस प्रकार का वो फुलिश मूर्खतापूर्ण और इम्पल्सिव भावुकतापूर्ण कार्य कभी नहीं करते हैं। Impulse is the negation of magnetism, magnetism व्यापार में, व्यापार में इम्पल्सन जो है, भावुकता जो है वो नेगेशन है, विपरीत है, उसका बिल्कुल नकारात्मक रूप है। If I am to make any kind of figure in this new role, अगर मैं इसमें नई भूमिका निभाता हूँ ऑफ फाइन आर्ट, इस ललित कला में, स्पेकुलेटर, एक ललित कला में एक स्पेकुलेटर यानी कलाकृतियों के अंदर उनको स्पेकुलेट करने वाला व्यापारी, परखने वाला व्यापारी, इसकी भूमिका निभाता हूँ। सो माई THOUGHTS ने कंटिन्यूड, फिर से उसके विचार दौड़ने लगे, मतलब सोचने लगा फिर से वो, I must control my feelings, कि मुझे भी अपनी भावनाओं पर काबू पाना चाहिए। No five pound is absurd, नहीं पाँच पाउंड तो अपर्याप्त होगा, बिल्कुल बकवास होगा, is absurd. A douceur of one pound, आप देखो क्या बोल रहा है, अब उसके लिए जो क्या होगा, ड्यूसर होगा, मतलब एक कहते हैं ना भेंट के रूप में, उपहार के रूप में, वन पाउंड, वन पाउंड उसको उपहार दूंगा, will meet the case, वो भी नगद मिलना चाहिए। It will be nothing me, ये मेरे लिए भी कुछ नहीं है, और at any without any rate, किसी कीमत के ऊपर, nothing serious but a gift of quail and manna from the clear sky to the dealer. देखो एक बहुत अच्छी बात बोल रहा है यहाँ पर कि एक व्यापारी जो होता है ना, उस व्यापारी के लिए वो ये बोल रहा है कि जब वो एक रुपया एक पाउंड उसको दे रहा है तो एक पाउंड देने पर उसके लिए क्या हो जाएगा, इसके लिए हो जाएगा a quail of quail, a quail of manna from the clear sky, यानी क्वेल क्या है, एक पक्षी है, एक पक्षी का नाम है, मतलब क्वेल होता है, इसके मतलब तोता मैना, मैना कह सकते हो आप यहाँ पर। तो उसके लिए क्या हो जाएगा, ये तो एक महान उपलब्धि हो जाएगी। कैसे, जैसे किसी को क्लियर मना इसका यानी छप्पर फाड़ के भगवान ने कुछ दे दिया हो ना, वैसा हो जाएगा उसके लिए। विदाउट, बिना, however doing any harm, बिना कोई काम करे, बिना कोई नुकसान करे उसको तो सब कुछ मिल जाएगा। देखिए फिर से बताता हूँ मैं इसको यहाँ से, a douceur is one pound will meet the cash, पर्याप्त होगा कि उसको इतना भेंट रूप में मिलना चाहिए। It will nothing to me, ये मेरे लिए कुछ नहीं है। एनी रेट, किसी कीमत पर, nothing serious but a gift of quail and manna from the clear sky to the dealer without however doing any harm. मतलब उस व्यक्ति को कम जो कुछ भी मिल रहा है जो कुछ भी उस विक्रेता को मिल रहा है वो ऐसे लगा है छप्पड़ फाड़ के जो धन की वर्षा उसके ऊपर हो गई है, तो उसमें उसका कोई नुकसान नहीं है और ना ही उसको नुकसान पहुंचेगा। A pound will be ample, अब पर्याप्त होगा उसको एक पाउंड देना। अकम्पनीड बाय ब्रीफ नोट, और उसने क्या किया, साथ में एक छोटा पत्र लिख दिया। अब क्या होता है, तो यहाँ पर ये फोर्थ टाइम हो गया, सोचने लग गया कि धन की देवी का अपमान कर रहा हूँ, तो गॉडेज का, ठीक है, चार बार सोच रहा है। अब देखिए एंडिंग हो रही है। I had the envelope in my pocket, वो कह रहा है कि मैंने उस लिफाफे को अपनी जेब में डाल लिया। कंटेनिंग द नोट, और नोट भी जो लिखा था वो, and the cheque when I reach the club, और चेक भी डाल लिया। When I reach the club, फिर वो क्लब में पहुंचा साहब, पब में चला गया, फॉर लंच, खाना खाने के लिए क्लब गया। And that afternoon I played bridge, अब ब्रिज होता है भैया एक तरह से जुआ गेम जो होता है ना, तो ब्रिज ताश का खेल कह सकते हो आप, तो उसने ताश का खेल खेलना शुरू कर दिया। डिजास्टरली, बहुत ही बुरी तरह से खेला। That I was glad that, मतलब यहाँ पर क्या हो गया बच्चों, बुरी तरह से खेलना मतलब बहुत बुरी तरह से वो हार गया। और क्या कहता है, I was glad that I had not posted this letter, उसने वो लेटर उसने अभी तक पोस्ट नहीं किया था, इसलिए बड़ा ही खुश था। क्या कहता है आगे, After all so my thoughts ran, फिर भी क्या कह रहा है कि अब मेरे विचार दौड़, आखिरकार क्या हुआ। As I destroyed the envelope, मैंने उस लिफाफे को नष्ट कर दिया, एंड कंटेंट्स, उसमें लिखे हुए कागज़ को भी नष्ट कर दिया। सच बार्गेन्स, ऐसे सौदेबाजी, are all part of the game, इस खेल की तरह एक भाग होते हैं, खेल का हिस्सा होते हैं। बाइंग एंड सेलिंग, देखो अंत में उसको जो है ना दिमाग में आ रही है कि वास्तव में वो गलती क्या कर रहा था। Buying and selling are perfectly straightforward matter, खरीदना और बेचना एक सीधा साधा सौदा होता है, किसके, बिटवीन डीलर एंड कस्टमर, व्यापारी और ग्राहक के बीच में। The dealer ask as much as he thinks, dealer हमेशा क्या बोलता है, उसको कहता है कि जितना ज़्यादा चाहे उतना वो लेता है, सोचने से भी ज़्यादा। He can exhort, पर्याप्त खींच ले, प्राप्त कर ले, and the customers having paid it, और ग्राहक उसे चुका दे। इज अंडर नो ऑब्लिगेशन, इसमें किसी को कोई बाध्यता नहीं होती है। Whatever to the dealer, उस व्यापारी के लिए, मतलब जो व्यापारी है कोई बाध्य नहीं है उसमें। और क्या होती है, द इंसिडेंट इज क्लोज्ड, इस प्रकार की घटना यहीं समाप्त हो जाती है। तो बच्चों ये चैप्टर अपना था थर्ड थॉट का, पुनर्विचार का। चार बार वह सोचता है, चारों बार में कहता है उसको, अपने आप में कहता रहता है कि नहीं इतना हाथ नहीं देना, दस पौंड नहीं देना, पहले कहता है हाफ देता है, फिर कितना टेन पौंड, फिर कितना फाइव, फिर कितना पाँच, फाइव वन पे आ गया, तो वन दे रहा, जब वो हार गया ब्रीफ में जा करके उसमें जाकर। तो इस प्रकार से बच्चों आपको ये लेसन जो है बड़े अच्छे से कवर करना है। हिंदी ट्रांसलेट कंप्लीट है। इसमें जो आप लोगों को मैं एक बात बता देता हूँ, क्वेश्चन जो है ना, छोटे बड़े क्वेश्चन जितने भी वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट ही है। देखिए यहाँ पर ये, ये भी क्वेश्चन है, साठ से अस्सी वर्ड्स वाले सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। अपने विचारों में, अपने शब्दों में इसको लिखते हैं। यहाँ से आगे भैया तीस से ये तीस, बीस से तीस शब्दों वाले क्वेश्चन है, बीस से तीस शब्दों वाले। तो आप इन सबको कवर कीजिए और लेसन को बढ़िया से तैयार कीजिए। ओके, मिलते हैं अगली क्लास में बहुत ही जल्दी और अगला चैप्टर लेके बढ़िया सी स्टोरी जो भी होगी हिंदी ट्रांसलेशन के साथ। तब तक गुड डे, गुड बाय।